पार्ट 2 में हमने देखा कि कैसे 2014 तक का आंधर प्रदेश अस्तित्व में आया और इस पार्ट में हम जानेंगे कि आखिर क्यों तेलंगाना और आंधर प्रदेश अलग हुए शुरूत करते हैं 1979 में आये तेलंगाना आंधुलन से इस आंधुलन में क्षित्र के लोगों का आंधर निताओं के खिलाफ आकरोश साफ साफ दिख रहा था उन्हें लग रहा था कि आंधर के निता उस समझोते की अवेलना कर रहे हैं जिसके कारण तेलंगाना और आंधर का विले हुआ था हैदराबाद के निजामों के समय के मुल्की नियम को हाई कोट ने यह कहकर हटा दिया था कि वह आंधर के लोगों के लिए गलत्थ दोगा इस नियम के अनुसार तेलंगाना में नौकर शाही पर सिर्फ तेलंगाना के लोगों का ही अधिकार था जिसमें चलते राजसरकार की अपील पर 1972 में हाई कोट ने इस नियम को फिर से लागू कर दिया अब आंधर एलाके के लोग अपनी ही राजधानी में नौकरी नहीं कर सकते थे इस नियम के विरोध में जय आंधर आंधुलन उबर कर आया इसमें अलग आंधर की मांग की गई इन आं अंधर शेकर राव ने 2001 में तेलंगाना राज्य बनाने के आंधुलन को एक बार फिर शुरू किया और ऐसा करने में उन्हें 2014 में सफलता भी मिली और 2014 से अब तक भी वहां के मुख्यमंत्री बने हुए है विवाजन के वाद आंधर में श्री एन चंदरवावु नाइडू मुख्यमंत्री बने और अभी हाल ही में हुए चुनावों में YSR कॉंग्रेस ने आंधर में सरकार बनाई और श्री जगन मोहन रेड़ी मुख्य की जनकारियां आंधर प्रदेश के राजिपाल श्री एसल नर्सिमन हैं प्रदेश में विदान सबाकी 116 सीटे हैं वह विदान परिशद की 58 साथ ही लोकसबाकी 25 सेवं राज सबाकी 11 प्रदेश की राज भाशात तेलगू है और प्रतीक चिन पूर्ण घटम घटम यानि प्रदेश का राज गीत मां तेलगू तलिकी राज पुष्प चमेली राज पशु काला हिरण राज निर्तिकुची पुडी राज पक्षी तोता वा राज विरिक्ष नीम है आंधर प्रदेश की जनसंक्या 2011 की जनगणना के अनुसार 4,96,34,34 है इसमें पोलवरम के अंधर प्रदेश में विलाय किये गए तेलंगाना के खमाम जिले के साथ मंडलों की कुल 2,47,515 की अबादी भी शामिल है यहां के अधिक्तम लोग तेलगू बोलते हैं तेलगू के बाद सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाशा उर्दू है यहां के लगवग इंक्या जो नास्तिक भी हैं महायान बौद धर्म के विकास में मगद के साथ साथ इस शेत्र का भी काफी योगदान है प्रदेश की अर्थ वास्ता के लिए आयका मुक्ष्रोत कर्शी रही है और यहां की लगवग साथ प्रदेशत जंता किसी ना किसी तरीके से खेती से जुड़ी का मुखे आहर भी चावल ही है साथ ही यहां गन्ना, कपास, काली मिर्च, आम और तमाकू भी खुग होते हैं बता देंगे राज भारत में सबसे ज़्यादा अंडों का उत्पदन करता है जिसके कारण इसे एग बोल ओफ एश्या भी कहा जाता है आंधर प्रदेश में और गैस के मंदार भी मिले हैं एक रिपोर्ट के अनुसार 2016 में कृष्णा गोदावरी वेसिन में 134 ट्रिलियन क्यूबिक फिट यानी 3,89,000 करोड क्यूबिक मीटर गैस मिली है जो आने वाले कई दशकों तक भारती उर्जा संबंद्नी जरूरतों को पूरा करने के लिए परियाप्त हो सकती है अंधरप्रदेश अपने तिर्गु भोजन के लिए जाना जाता है कूरा यानी कडी सबजी पप्पू पचडी उरुगाया पूलुसू और मीठे में खाजा पाइसम लड्डू आदी प्रमुखें कूचिपूडी राजिका सरवादिक प्रसिद शास् की संगीत में भी काफी योगदान है यहां मकर संकरांती महाशिवरात्री योगादी राम नव्मी दशहरा दीपावली आदित योहार बड़े चाओ से वनाए जाते हैं तिलंगाना के साथ साथ आंधरप्रदेश टॉलीवूड का पालना रहा है बाहु बली फिल्में टॉल का देंगे डॉक्टर सरवपली राधा कृष्णन और श्री वीवी गिरी तेलुववाशी ही थे राजनीतिक विभाजन कभी भी हितकारी नहीं होता भले ही हुआ एक राश्ट्र हो या एक राजिन है अलाकि आंधरप्रदेश अब आगे बढ़ चुगा है और विकास की और अग्रसर है राह थोड़ी मुश्किल जरूर है लेकिन मुम्किन है धन्यवाद